हाई गईज वेलकम बैक तो माई चैनल फाइनली आप सब के डिमांड पर आ चुकी हमारे चैनल पर ऑल न्यू 2024 अपडेटेड बजाज पलसर NS200 डीटेल में इसके सारे स्पेक्स देखने वाले है छे मैंने पहले इनफेक्ट जब इसमें यूसडी आये थे और एक दो से सारी बाते करने वाले हैं डीटेल रिवी रहने वाला है आज की वीडियो अगर आप एंड तक देखोगे तो आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे कि 200cc की बाइक लेने का प्लान कर रहे थे अपाचे 200 लेना चाहिए एनस को लेना चाहिए हॉरनेट 2.0 लेना चाहि जादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं लेट्स गेट स्टार्ट करते हैं इसकी फ्रंट प्रोफाइल से यह रही बाइक की की सबसे पहले तो बताओ लोकेशन कैसी लग रही है और लोकेशन पर किंग ऑफ सेगमेंट खडी हमारे साथ 2024 NS200 डीटेल में सारे स्पेक्स देखने काफी अपीलिंग कलर है सबसे पहले चेंजेस की बात कर लेते हैं उसके लिए मैं कर लेता हूं इसके की को इंसर्ट फाइनली आप सबकी डिमांड में आपको NS200 में मिलने वाला है फुली LED सेटप यहां पर जो हेलोजन मिलता था पुरानी राइड वीडियो में डालता था उसमें लोग बोलते थे कि यार हेलोजन को अप्ग्रेड करके LED कर देना चाहिए फाइनली यहां पर LED कर दिया और यह जो LED DRL से कितने अपीलिंग यहां पर लग रहे हैं आप देख लो एक बार आपको हैडलेम का रिस्पॉंस बता देता हूं बाइक को कर लेते हम पर तो अब आपको कोई भी इशू नहीं आने वाला है प्रॉपर यहां पर ब्राइट LED सेटप देखने को मिल जाता है तो अगेन आपको हेलोजन से रिप्लेस करके LED दे दी हैं ज्यादा डियूरेबल निये पुराने वाले डियूरेबल थे बड़ इसको आप अगर कहीं प प्राइज 1,60,000 रुपीजे और कहीं न कहीं यह अन्रोड जी इतनी आती है नो उससे जाधा महेंगे आपको डियूक के एक्शोरूम पढ़ने वाली डियूक 200 आपको 1,96,000 के आराउंड मिलती है यहां पर आप देख सकते हो डियल चैनल ABS के साथ आपको यह बाइक मिलने व यहां पर आपको इसकी ABS की रिंग मिल जाती है एलोइस के साथ आने वाली यहां पर मेनली टायर प्रोफाइल की बात आती है यह भी अगेन बेस्टी सेगमेंट है फ्रेंट में 100 सेक्शन टायर मिलते है अब जितनी ब्रॉड एंड मस्कुलर यह गाड़ी की प्रोफाइल है उसके उपर 100 सेक्शन आप देखो कितने प्यारे यहां पर लग रहे है 100 सेक्शन टायर प्रोफाइल देने कारण गाड़ी बहुत ही स्टेबल चलती है पिछली राइड वडियो नहीं देखी हो तो आप एक बार जाकर चेक आउट करना जिसमें हमनें सारी बाते डीटेल में जाती है पुरानी एनस में भी आती थी बट जो बड़े अपडेट्स थे हैडलम सेट अप टर्न सिगनल मैंने आपको बता दिया इंस्टुमेंडल क्लस्टर के और भी बढ़ने वाले यहां पर देखेंगे तो यहां पर आप कूलेंट लेवल शो कर रहा है अब फाइनली ब ट्रिपल स्पार लिक्विड कूल इंजन मिलने वाला है जो कि 24.5 PS की पावर एंड 18.73 एनमाफ फीक तॉर प्रड्यूस करती है नेक्स्ट लेवल पावर रहने वाली है अपाचे की कंपैर कर लो अपाचे की अरौन 20 PS मिलती है हॉरनेट की और भी कम है साथी में ड्यूक 200 की 25 PS है बड़ बहुत ज़्यादा कॉसली है जिस प्राइस पॉइंट पर गाड़ी आती है इस से ज़्यादा पावर फुल गाड़ी आपको इंडियन मार्केट में नहीं मिलने वाली है साथी में माइलेज की जहां बात आती है 30 से 35 तक का माइलेज आप इस गाड़ी से इस गा आपको parameter frame यहां पर मिल जाती है यहां पर भी आपको rubber padding दिए जिसके करण rider को काफी comfortable रहने वाला है while riding leg guard आपको यहां पर मिल जाता है यहां पर आप insert देख सकते हो थोड़ी match finish मिल जाती है fuel injection के साथ यह आती है fuel injection आयो है काफी time हो गया है mileage पे भी कहीना कहीं उससे impact पढ़ा है ज्यादा better mileage आपको मिलने वाला है साथी में आती है rear की और foot packs की आप quality देख लो build quality में कभी भी बजाज compromise नहीं करता है यह गाड़ी अगर आप 10 साल पूरानी भी देखोगे न owners की आज भी इतनी बड़िया चल रही है तो कहीना कहीं long term म एक बड़िया choice रहने वाली है साथी में rear में आते हैं तो monoshock absorbers मिल जाते हैं nitrox gas charge monoshock absorbers है जिसे आप आपके according adjust भी कर सकते हो साथी में rear के looks check out कर लो NS200 की badging मिल जाती है और यह rear से check out करो आप यहाँ पर भी again आपको 240 mm के rear में disc brakes मिल जाते हैं EBS की ring आप यहाँ पर देख आपको यहाँ पर मिल जाती है टायर प्रोफाइल की जहाँ बाद आती है ना company ज्यादा ब्रॉड कर सकती थी बट कहीं ना कहीं बेट के according proper proportion में बनाना था साथी में mileage अच्छा प्रोवाइड करना था आपको इसलिए 130 section tires मिलते हैं जो की पूरे टायर अगर से भी covered है अगर टायर अगर रिमूप और आल होगे तो next level ही लुक मिलता है आपको मैं दिखा भी देता हूं यहाँ पर 130 by 70 section profile आपको यहाँ पर मिलने वाली है साथी में रियर से आप एक बार इसके looks check out कर लो opposite side आपको यहाँ पर साधी गार्ड मिल जाता है साथी में center stand भी आपको यहाँ प दिखा देता हूं simply आप यहाँ से ट्विस्ट करके इसकी रियर सीट को ओपन कर सकते हो तूल कीट यह documents तो आप यहाँ पर रख सकते हो इसकी seat height की बात करते तो मैं आपको पहले ही बताना चाहूंगा यह बाइक segment में सबसे ज़्यादा weighted भी और ऊची भी 805 mm की seat height आपको मिल सब्सक्राइब रहने वाली बिल्ट कॉलेटी भी कही ना कहीं वेट से आपको पता लग रही 158 kg मेरे क्याल से 6-8 kg यह पाचे से ज्यादा heavy रहने वाली है Ground clearance में आपको थोड़ा compromise करना पड़ सकता है 168 mm का है वहीं आप अपाचे में देखोगे तो 180 mm का मिल जाता है बट overall देखो यार छोटी मोटी चीज़े देखी नहीं जाती जो इसको चलाने का feel है वो next level रहने वाला है 12 liters की fuel tank capacity रहने वाली E20 update के साथ आपको मिल जाता है पलसर की याप पर embossed bedging आपको देखने को मिलने वाली साती में tank pad मिल जाता है belt के scratches भी नहीं आएंगे साती में आपको summer's में कोई heat up होने वाला भी issue नहीं आने वाला है mainly करते हैं इसके key को insert अब गाइस देखो जहां पर इसके LED headlamps and tail lamps की बाद इती ही turn signals की बाद आती ही मैं मानता हूं यह सबसे बड़ा update था major update था और ज़रूरी भी था जहां पर इस cluster की बाद आती ही नब बहुत से viewers को आज भी old school वाला पसंद है analog with digital मुझे भी कहीं ना कहीं पसंद था यार समय के साथ competitors को देखते हुए company को upgrade करना जरूरी था फाइनली इसमें आपको fully digital smart connect meter मिल जाता है यहां पर आपको 12,000 तक का RPM शो कर रहा है Bluetooth connectivity के साथ मिलता है जिसमें आपको SMS alert call alert turn by turn navigation शो करेगा warning alerts यहां पर आ रहे हैं साथी मैं odometer यहां पर अगर मैं यहां से यूनिट बना दी है उनको तो कहीं ना कहीं वह एनलोग वाली चीज मिसिंग लगने वाली बट जिनने technology के साथ upgrade करना है जादा futuristic features उन्हें कहीं ना कहीं यह काफी बढ़िया unit लगने वाली USB charging port भी आपको यहां पर मिल जाता है जैसा कि मैं आपको यहां पर दिखा देता हू साथी में इसका जो clip on handle बारे ने इसके साथ चलाने का फीली next level अपको mirrors यहां पर मिल जाते हैं साथी में क्लज आप यहां पर देख सकते हैं यहां से आप आपके साथ मिल जाता है अगर आपको पावर का मजा लेना है टॉप एंड लवर तो फॉर्श और यहां बडिया चोईस रहने वाली साथी में होर्ने टू.ट की बात करें तो वह जरूर बोलते वर नेटी फोर सीट की बाई के कहीं ना कई ज्यादा फ्यूल एफिशियंट साइड चली जाती है पावर वाली गाड़ी चीए फॉर यह आपके लिए बड़िया चोईस रहने वाली ज्यादा बजेट है तो आप ड्यूक 200 की और भी जा सकते हो पर जहां सबसे जादा डाउट आता है ना कि NS200 लेना चीए और वी शूट गो फॉर अगर आपको पावर ही एक गोल है कम पैसे में ज्यादा स्पोर्टी बाइक चीए ज्यादा एग्रेसिव पावर वाली बाइक चीए देन फॉर शूर NS200 इस फॉर यू गैस वीडियो अच्छी लगी हो यहां तक देखिए हो तो यार लाइक करना चैनल को सब्स्राइब कर ल